जय भीम, नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Kumar और आप देख रहे हो B Mission TV YouTube channel को। आज हम आपके बीच यूपी की सियासत और यूपी में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव से जुड़ी हुई तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर हाजिर हुए हैं। एक नहीं बल्कि तमाम छोटी बड़ी खबरों को लेकर हाजिर हुए हैं। तमाम छोटी बड़ी खबरों को हम आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे और साथ ही एक महत्वपूर्ण विषय पर भी बातचीत करेंगे। महत्वपूर्ण विषय यूपी में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव से ही जुड़ा हुआ है। साथियों, आप बने रहिए इस वीडियो में। इस वीडियो करिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, बिना समय गवाए आइए करते हैं एक महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत। साथियों, यूपी में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव में अब बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा है कि समय रह गया है, क्योंकि इस वर्तमान का जो समय है, वर्तमान की जो स्थिति बनी है उत्तर प्रदेश की, ऐसा लगता है कि चुनाव आज या कल में ही हो। पर साथियों, चुनाव में अभी लगभग छः या सात महीने बाकी हैं। पर साथियों, अब यहाँ पर प्रदेश की जनता एक सवाल खड़ा कर रही है। वो सवाल है कि आखिर भारतीय जनता पार्टी को टक्कर कौन दे रहा है उस वर्तमान के समय में। तो साथियों, आपको क्या लगता है, वो आप अपनी राय कमेंट में दे देना, हम अपनी राय हम आपको बताते हैं। साथियों, हम ग्राउंड में भी बने हुए हैं। उत्तर प्रदेश में हम लगातार हर एक विधानसभा को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। लगातार हमने आपसे वादा किया है कि हम उत्तर प्रदेश में जितनी भी विधानसभाएं हैं उन विधानसभाओं को कवर करके हम आपको बताएंगे आखिर किसकी सरकार बनने वाली है। जनता के बात, जनता के मन की बात जानेंगे, आखिर जनता के मन में कौन बैठा है, आखिर जनता किसको 2022 में मुख्यमंत्री देखना चाहती है, ये सब हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। लगातार हम ग्राउंड में बने हुए हैं। थोड़ी तबीयत खराब होने के कारण इसीलिए अभी हमने थोड़ा बहुत नहीं जा पा रहे हैं। पर साथियों, एक तारीख से फिर से हमारा सफ़र जारी होगा। पर साथियों, हमें एक चीज़ देखने को मिल रही है, जो कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार सही है, कुछ लोग बोल रहे हैं समाजवादी पार्टी की आएगी। पर साथियों, यहाँ पे हमें एक चीज़ देखने को कॉमन ये मिली कि जो भी बोल रहे हैं, हमने जब उनसे पूछा कि सबसे ज़्यादा अच्छा कार्यकाल किसका लगा, सबसे अच्छे काम किसके लगे, सबसे ज़्यादा अच्छा प्रशासन किस सरकार में चला था, किस सरकार में शासन प्रशासन अच्छा था, ये सब हमने जान सवाल रखे तो जनता का सिर्फ यही कहना था कि वो सिर्फ बहुजन समाज पार्टी ऐसी पार्टी है जो बहुजन समाज पार्टी बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में प्रशासन अच्छी तरीके से कार्य करता था, शासन व्यवस्था बिल्कुल मजबूत थी, किसी भी तरीके का कोई भी ज़्यादा बड़ा जो घटना था वो नहीं घट, जो कोई घटना घटित नहीं होती थी। ये सब लोगों के विचार थे, ये सब लोगों के विचार थे, उनके मन में ये सब विचार आए बहुजन समाज पार्टी के प्रति। तो साथियों, बहुजन समाज पार्टी हमें इस वर्तमान के समय में ऐसी लगती है कि बहुजन समाज पार्टी सिर्फ यूपी में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को टक्कर दे सकती है। आपको क्या लगता है, आप अपनी कमेंट में राय देना। हमने अपनी बात तो रखी है, पर हम आपको तथ्यों के साथ बताएंगे हमें क्यों लगता है। तो साथ ही हम आपको बताते हैं, हमें ऐसा इसीलिए लगता है क्योंकि बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी Mayawati जी यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर काफ़ी ज़्यादा सक्रिय हैं। बहुजन समाज पार्टी के हर एक छोटे से बड़े कार्यकर्ता पर नज़र बनाए हुए हैं। वो देख रहे हैं कि बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता, बहुजन समाज पार्टी का पदाधिकारी यूपी विधानसभा चुनाव की तैयारी आखिर कैसे कर रहा है। और साथ ही बहुजन समाज पार्टी ने एक खास सम्मेलन भी शुरू कर दिया है, जो कि तेईस जुलाई से अयोध्या से हो रहा था, होना शुरू हुआ था, जिसका नाम था ब्राह्मण सम्मेलन। साथियों, ब्राह्मण सम्मेलन पर हाईकोर्ट ने रोक, जो कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने जो रोक लगाई, उस पर रोक लगाई गई कि किसी भी जाति विशेष का नाम रख के कोई भी सम्मेलन नहीं हुआ, तो उसका नाम बदलकर ब्राह्मण सम्मेलन नाम से ही चर्चित है और ब्राह्मण सम्मेलन नाम से ही वो काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है। तो साथियों, उसका नाम रख दिया गया प्रबुद्ध विचार गोष्ठी सम्मेलन। तो साथियों, सतीश चंद्र मिश्रा उत्तर प्रदेश के हर एक ज़िले में जा जाकर वो ब्राह्मण समाज के व्यक्तियों को जोड़ रहे हैं बहुजन समाज पार्टी से। साथ ही यूपी की सियासत में एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात रही है कि जिस ओर ब्राह्मण समाज के व्यक्ति चले जाते हैं उसी की सरकार बन जाती है। और बहुजन समाज पार्टी कतई भी कितनी भी ये बिल्कुल ये नहीं चाहती कि ब्राह्मण समाज ना आए। ब्राह्मण समाज को बहुजन समाज पार्टी अपने बहुजन समाज पार्टी से जोड़ रही है। बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा प्रबुद्ध विचार गोष्ठी सम्मेलन संबोधित जब करते हैं, वहाँ पर तमाम बड़े बड़े ब्राह्मण समाज के व्यक्ति, तमाम बड़ी भीड़ उमड़ती है। तो साथियों, बहुजन समाज पार्टी ब्राह्मण समाज के व्यक्तियों को बहुजन समाज पार्टी में जोड़ने लग चुकी है। बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय बहन कुमारी Mayawati ने भी निर्देश दे दिए हैं और बहुजन समाज पार्टी का जो ब्राह्मण सम्मेलन, उसे उसमें उमड़ रहे जन सैलाब को देखकर विरोधी पार्टियों की नींद भी उड़ी हुई है। ये बात हम नहीं बोल रहे हैं, ये बात सिर्फ बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी Mayawati ने हाल ही में ट्वीट करते हुए बोली है कि उन्होंने साफ कर दिया जिस तरीके से ब्राह्मण सम्मेलन में भीड़ उमड़ रही है उसको देखने के बाद विरोधी पार्टियों के होश उड़े हुए हैं, उनकी नींद उड़ी हुई है। ये सब बड़ी बातें Mayawati ने बोली है। आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट में दे देना। तो साथियों, इस समय जो सबसे ज़्यादा सक्रिय जो पार्टी नज़र आई है, मीडिया में भी छाई हुई है बहुजन समाज पार्टी। समाजवादी पार्टी भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत थी जब बहुजन समाज पार्टी सक्रिय नहीं थी। ऐसा लग रहा था कि भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ समाजवादी पार्टी टक्कर दे सकती है, वो तब लग रहा था जब बहुजन समाज पार्टी एक्टिव नहीं थी। अब वर्तमान के समय में बहुजन समाज पार्टी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है, बहुजन समाज पार्टी काफ़ी ज़्यादा मीडिया में बनी हुई है और अब पूरे प्रदेश की जनता और हमको भी यही लग रहा है कि बहुजन समाज पार्टी ही भारतीय जनता पार्टी को टक्कर दे सकती है। आपको क्या लगता है, हमने अपने विचार आपके बीच रखे, आपको क्या लगता है कमेंट में अपनी राय दे देना। साथ ही जो नई नई जो पार्टियां आई थी वो इस वर्तमान के समय में बिल्कुल भी मीडिया में नहीं दिखाई दे रही हैं, कहीं पर भी वो पार्टी दिखाई नहीं दे रही है। इस वर्तमान के समय में सिर्फ बहुजन समाज पार्टी मीडिया में छाई है, बहुजन समाज पार्टी मैदान में दिखाई दे रही है। और बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी Mayawati ने अपने तीन उम्मीदवार यूपी विधानसभा चुनाव की रेस में सबसे पहले मैदान में उतार दिए हैं। तो साथियों, जो भी उतारे थे वो हमने आपको बताए। तो साथियों, एक और चलते चलते एक बड़ी खबर हम आपको और बता देते हैं, बहुजन समाज पार्टी के जो राष्ट्रीय महासचिव है सतीश चंद्र मिश्रा का, जो आपको पता है कि 30 जुलाई तक जहां तक जहां पर होना था जो सम्मेलन हुआ वो तो आपको पता ही था। 31 जुलाई को मथुरा वृंदावन में हुआ, एक एक नहीं इकतीस जुलाई को मथुरा वृंदावन में, एक अगस्त को आगरा में और आगरा में और फिरोजाबाद में। आगरा में 12 बजे होगा फर्स्ट मीटिंग में, दूसरी मीटिंग में 4 बजे फिरोजाबाद में, और दो अगस्त को दो अगस्त को, को का, कासगंज में और तीन अगस्त को अलीगढ़ हाथरस में होगा। तो साथियों, ये सब बहुजन समाज पार्टी इसकी तरफ से इस वक्त की बड़ी खबर निकल कर आ रही है जो कि हमने आपको बताई। और इस वर्तमान के समय में सिर्फ ऐसा लगता है कि बहुजन समाज पार्टी भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। जो लोग कहते थे कि बहुजन समाज पार्टी का वजूद खत्म हो गया है, ऐसा नहीं लगता। बहुजन समाज पार्टी की सक्रियता को देखकर हमें नहीं लगता कि बहुजन समाज पार्टी का वजूद खत्म हो गया। बहुजन समाज पार्टी का वजूद आज भी बना हुआ है, ऐसा हमें लगता है। आपको क्या लगता है कमेंट में अपनी राय दे देना। और किसकी सरकार बन सकती है यूपी में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव में, कौन हो सकता है उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री, आप अपनी कमेंट में राय दे देना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं विशाल कुमार फिर मिलता हूँ बड़ी खबर बड़ी जानकारी के साथ।